Hi guys, bank Nifty और Nifty की एक और फ्रेश वीडियो में आप सभी का मैं स्वागत करता हूं। गाइस, आज की वीडियो में मैं आप लोगों के लिए bank Nifty Nifty का मैंने बेस्ट Prediction दिया कल के लिए, कल यानी फिफ्थ ऑफ December के लिए, राइट। इसी के साथ कल कौन से ऑप्शन ट्रेड शानदार भाग सकते हैं मैंने ये भी बताया है, मैंने ये भी डिस्कस किया है। अलॉन्ग विद दिस हमने दो स्टॉक को भी एनालाइज किया जो कि कल शानदार भागने वाले हैं, दौड़ने वाले हैं, राइट। गाइस, जो मुझे नहीं जानते हैं, नमस्कार दोस्तों, कैसे आप लोग? आशा, आशा करता हूं बहुत बढ़िया होंगे। मैं हूं प्रभात कुमार और स्वागत करता हूं Prabhat Trading Service के हमारा यूट्यूब चैनल में। यहां पे आपको पता है ना, यहां पे हम bank Nifty और Nifty की Prediction वीडियो अपलोड करते हैं वन डे बिफोर। तो अगर आप पहली बार देख रहे हैं प्लीज सब्सक्राइब करिए, ठीक है। हम पांच लाख सब्सक्राइबर के बहुत नजदीक हैं, लगभग सेवेंटी थाउजेंड बस लेफ्ट हैं, <laughs> राइट। तो प्लीज सब्सक्राइब करिए। और यहां पे मैं हर आ, क्या कहते हैं वीकेंड को स्विंग ट्रेडिंग की वीडियो भी अपलोड करता हूं, तो सब्सक्राइब करने से चूके नहीं हो। गाइज, वीडियो पे कमेंट करके और लाइक करके हमारा मनोबल जरूर बढ़ाइए, ठीक है। गाइज, सबसे पहले सबसे प्रथम मैं बात करना चाहूंगा जो मैंने Prediction की थी मंडे के लिए, लिटरली लिटरली शानदार। मैंने क्या बोला था, ध्यान है, देखो जिसने मेरी ये वाली वीडियो देखी उसको पता है मैं क्या बोला था। मैंने बोला था, सुनो, कि देखो मंडे को गैप अप होगा, पक्की बात है। हुआ गैप अप आठ सौ पॉइंट, उम्मीद से ज्यादा, उम्मीद से ज्यादा गैप अप हुआ। और मैंने क्या बताया था, मैंने बताया था गैप अप के बाद एक रेंज बनेगा, उस रेंज का हाई तोड़ेगा ना तो बाय कर लीजिएगा। डिट्टो वही हुआ। जिस जिसने मेरी ये वाली वीडियो देखी ना, दमदार उसने सीखा और प्रॉफिट बनाया। इसीलिए बोलता हूं प्रॉपर वीडियो को देखा करो। और मैं डंके की चोट पे कह दूं, अगर आज की वीडियो भी देखते हो मेरी, आपको किसी और वीडियो की देखने की आवश्यकता नहीं है। आज की वीडियो मैंने पूरा वन साइड व्यू देने का प्रयास किया है। विदाउट एनी फर्दर डिले शुरू करते हैं। सो, कुछ चीजें जान लेते हैं। यूएस का जो फीचर्स है लगभग 70 से 80 पॉइंट माइनस है। ध्यान रखो, जितना बढ़िया है, जित, जितना गैप डाउन खुलेगा उतना बढ़िया, हाँ, बड़े बढ़िया हमारे लिए, <laughs> ठीक है। अब सुनो, तो पहली बात खुशखबरी, जैसे Nifty ने ऑल टाइम हाई क्रॉस कर चुका था, क्रॉस, क्रॉस किया था, bank Nifty ने भी नए ताजा लेवल्स को चख लिया है। यानी bank Nifty का ऑल टाइम हाई था छियालीस हजार तीन सौ का, और आज bank Nifty इस ऑल टाइम हाई को क्रॉस करके छियालीस हजार लगभग पांच सौ के आसपास क्लोज हुआ है। बहुत बड़ी बात है। अब सुनिए, सेलिंग तो हमको करनी भी नहीं है किसी केस में, ठीक है। हम दो प्रकार से कल बाइंग करके चलेंगे। पहला, अगर आज का डे हाई तोड़ता है तो समझो, अब आप समझो कैसे बार बार ये ऊपर जा रहा है, ट्राई टू अंडरस्टैंड। समझो एक रेंज बनाता है, बनाता है, बनाता है, रेंज का हिरन टूटता है, ऊपर जाता है। एक रेंज बनाता है, बनाता है, बनाता है, रेंज का हिरन टूटता है, ऊपर जाता है। सेम रेंज बना चुका है। अब कल अगर इसका हाई तोड़ेगा, we can go for buy, यानी छियालीस हजार पांच सौ के ऊपर हम बाय करके चलने वाले हैं। छियालीस हजार छः सौ, छियालीस हज़ार सात सौ एंड छियालीस हज़ार आठ सौ के टारगेट के लिए। In this case traders forty six thousand four hundred का कॉल ऑप्शन लेंगे। अब सुनो कैसे क्या करके चलना है, ठीक है। अब इसका टारगेट असल बताऊंगा, बट उससे पहले समझो कि क्यों फ्रेश बाइंग आएगी। देखो ध्यान रखो, आज पहली बार क्रॉस होके गया है ऑल टाइम हाई, और मेरी बात मानो, जब भी एक पता है ना मैं एग्जाम्पल रीजन कि जब भी ऑल टाइम हाई सस्टेन होता है तो हमारा स्टॉक जाता ही जाता है, उस स्टॉक मतलब ऊपर जाता ही है, चाहे स्टॉक हो या चाहे इंडेक्स हो। गाइज ध्यान रखो, मैंने ना दिसंबर मंथ की एनालिसिस bank Nifty की लर्न विद पीटी अपलोड की है, please go and watch it. आज जो रैली आई है ना, मैंने आपको पहले ही prediction मैंने करके बता दिया था उस चैनल पे, प्लीज आप लोग जाके देखिए एक बार, ठीक है। ठीक है, तो ऑल टाइम हाई क्रॉस किया तो देखो ऊपर जाएगा ही जाएगा, ये रीजन है, इसलिए मैं फ्रेश बाय करके चलूंगा। यहाँ पे हम मैंने क्या बताया, छियालीस हज़ार पाँच सौ कॉल ऑप्शन लेंगे, थ्री फोर्टी, थ्री फिफ्टी के ऊपर देखिएगा रॉकेट बनेगा, स्टॉप लॉस होगा थ्री हंड्रेड टेन का, टारगेट होगा three eighty, four hundred, four hundred fifty. Clear? ये तीन टारगेट। अच्छा, ये तो हो गया फ्रेश बाय। अब समझो डिप में कैसे बाय होगा। देखो एक चीज ध्यान रखो, सेलिंग का मत समझना आप, सेलिंग का मत सोचना, क्योंकि सेलिंग अगर आ रहा है ना तेजी से हल्का हल्का, कब बाइंग में कन्वर्ट हो जाएगा फटाक से, आपको निकलने का मौका भी नहीं देगा। मैं आपको दिखा रहा हूं अब आज क्या हुआ, देखो सेलिंग आया सौ पॉइंट का लगभग, ठीक है, अस्सी से चला गया ये लगभग साठ, सौ, एक सौ दस पॉइंट का, एक सौ बीस पॉइंट का, लेकिन बहुत तेज रिकवरी दिया। आप समझ रहे हैं, ऐसा ही होगा। तो अब हमारे पास सुनो बाइंग के लिए क्या हमारे पास सपोर्ट्स हैं, ठीक है। सपोर्ट देखो क्या, समझो आप लोग मेरी बातों को। देखो पहला सपोर्ट क्या है, छियालीस हज़ार तीन सौ, क्यों ये सपोर्ट है forty six thousand three hundred. Second support पता क्या है, सेकंड सपोर्ट है छियालीस हज़ार दो सौ, राइट, ये देख सकते हैं छियालीस हज़ार दो सौ, राइट। सेकंड सपोर्ट है हमारे पास छियालीस हज़ार एक सौ का, ये देखिए यहाँ पे देख पा रहे हैं, इधर इधर छियालीस हज़ार एक सौ, एंड लास्ट सपोर्ट है हमारा छियालीस हज़ार, ये देख पा रहे हो, ये छियालीस हज़ार, ठीक है, ये वाला। अच्छा अच्छा थर्ड हमारा छियालीस हज़ार एक सौ का था ना, छियालीस हज़ार एक सौ और छियालीस हज़ार का हमारा लास्ट सपोर्ट है। ये तीन सपोर्ट है, छियालीस हज़ार, forty six thousand three hundred, forty six thousand two hundred, ठीक है, forty six thousand one hundred and forty six thousand, एक दो तीन चार सपोर्ट हैं, ठीक है। इन चार सपोर्ट के आसपास कहीं भी आता है, कहीं भी आता है, आप सुनो, कहीं भी आने के बाद क्या करेगा, ठीक है, आने के बाद अगर कुछ kind of bullish hammer form करता है या तो कुछ काइंड ऑफ रेंज बनाता है, रेंज का हायर एंड तोड़ता है, we can go for buy, ये पक्की बात है। आज क्या हुआ देखो समझो, जब जब कभी देखो डिप फॉल दिखाया सौ पॉइंट का, रेंज बनाने के बाद हायर एंड टूटा ऊपर चला गया, जब कभी फॉल दिखाया रेंज बनाने के बाद हायर हायर एंड तोड़ा ऊपर चला गया। आप लोग समझ रहे हैं ना यार, वीडियो को देखो लाइक करते रहना, मैं डिटेलिंग इतना बता रहा हूँ कि आपको मजा आ जाएगा, पक्की बात है, ठीक है। तो ऐसे ही बाय करके चलना है।
अब मुझे आइडिया नहीं है कहाँ पे डिप मिलेगा, कहाँ पे क्या होगा, ठीक है, बस ये आपको स्ट्रेटजी फॉलो करके चलनी है, <laughs> ठीक है ना। आप खुद सोचो मैं कैसे, मुझे कैसे आइडिया होगा कि कहाँ पे डिप मिलेगा, कहाँ से ऊपर जाएगा, ठीक है। बस ध्यान रखना जितना डिप मिलेगा, जितना छियालीस हज़ार के ऊपर रहेगा, उतना हमको B O D buy on dip करके चलना है। एक अनुमान दे रहा हूँ, फोर्टी सिक्स थाउजेंड वहाँ पे क्या करना है, forty six thousand two hundred का देन कॉल ऑप्शन को फोकस कर सकते हैं, सिक्स दिसंबर वाली एक्सपायरी, ठीक है, bank Nifty का, ठीक है, करंट मार्केट प्राइस पे, क्लियर है ना। ये चीज़ें हैं। जैसा मैंने गैप अप, जैसा मैंने आज के लिए गैप अप का स्ट्रैटेजी बताया था ना, वैसे ही कल ये बाय ऑन डिप का होगा, लिख लीजिए। चलिए जी, Bank Nifty चुका क्लियर, आगे चलते हैं। अच्छा सेलिंग का देखो मुझे लग रहा नहीं है, बट सेलिंग अगर होगा ना, मैं सामने से आपको लाइव मार्केट में अपडेट कर दूंगा पीटीएस ऐप और टेलीग्राम पे। अच्छा आप पीटीएस ऐप को नहीं जानते हैं, नहीं डाउनलोड किए हैं, मैं बता रहा हूँ। पीटीएस ऐप को आप जाओ डाउनलोड कर लो, 99,500 सब्सक्राइबर हैं, बस 500 बचे एक लाख होने में, जल्दी से सब्सक्राइबर कंप्लीट करवाइए, मतलब डाउनलोड करिए। <laughs> यहाँ पे मैं लाइव मार्केट में आपको चार्ट शेयर करता हूँ Bank Nifty के, Nifty के, ठीक है। जैसे मान लो पुट ऑप्शन ऊपर जाने वाला तो मैं पुट ऑप्शन में चार्ट शेयर करता हूँ, ठीक है, रीजन के साथ कि कौन से पैटर्न बना के ऊपर जा रहा है, कौन सा कैंडलस्टिक्स पैटर्न बना के ऊपर जा रहा है, ताकि आप लोग समझ पाएँ, सीख पाएँ। तो अगर आपको मार्केट सीखना है लाइव मार्केट में, आ जाओ, पीटीएस ऐप डाउनलोड कर लो और TELEGRAM CHANNEL ज्वाइन कर लो। 48,200 सब्सक्राइबर हैं। आज पता है मैंने पीटीएस ऐप पर टेलीग्राम पे क्या दिया, देखो दिखाता हूं मैं, ग्यारह बज के अठारह मिनट पे मैंने पता क्या दिया, मैंने बोला पैंतालीस चार सौ का कॉल ऑप्शन अच्छा हायर हाइज क्रिएट कर रहा है, sorry higher low, sorry higher lows create कर रहा है, सस्टेन करता है तो रॉकेट बनेगा। दिखा दूं, आप लोग कहते हैं पैसा नहीं बनता है, देखो टिप्स फोकस करोगे ना बैंड बज जाएगी। अभी सभी क्या कर रहा है, जो बंदा फोकस कर रहा है टिप्स पे वो तो बेटा गया, ठीक है। देख रहे हो ना, हायर लोज क्रिएट कर रहा था ये, देख पा रहे हो, ठीक है, सॉरी सॉरी सॉरी, ये वाला प्रॉपर चार्ट गया नहीं है, ठीक है, ये चीज़ें हैं। और ये ट्रेंडलाइन का ये ब्रेकआउट था। अब सोचो क्या नहीं सिखा रहा हूँ मैं आपको, ये पैटर्न ये पता कितने पे था उसका प्राइस, 450 पे उस टाइम पे। जिसने 450 पे लिया होगा, आप लोग मानोगे नहीं, 450 पता कितना गया, फाइव एट, फाइव एट्टी एट गया। सोचो ना यार, फ्री ऑफ कॉस्ट सिखा रहा हूं, फ्री ऑफ कॉस्ट लोग कमा भी रहे हैं, मैं सिखाने का काम कर रहा हूं मैं। आप भी डाउनलोड कर लो पीटीएस ऐप, हेलो हेलो, <coughs> और टेलीग्राम को ज्वाइन कर लो, दोनों का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, ठीक है। Nifty जान लेते हैं, देखो Nifty का भी सेम यही है, फ्रेश बाय अबव, भाई आज तो मतलब Nifty तो धुआं उड़ा दिया। देखो ध्यान रखो, जितना भागा है ना थोड़ा सा रिट्रेसमेंट लाजमी है, ध्यान रखना। रिट्रेसमेंट थोड़ा गिरावट हल्का फुल्का आ सकता है Nifty और Bank Nifty में, क्योंकि ज़्यादा ही भाग गया है, ठीक है। तो फ्रेश बाय करके चलना है Nifty में। आज का डे हाई का जब रेजिस्टेंस का जब ब्रेकआउट होगा रेंज बनाने के बाद, तब यानी 20,700 के ऊपर फ्रेश बाय, 20,750, 20,800 का सेकंड टारगेट। और एल्स अगर Nifty में डिप देखने को मिलता है फॉर 20,600, twenty, twenty thousand five hundred eighty, ठीक है, तो वहाँ पे और twenty thousand five hundred twenty के आसपास हमको B O D buy on dip करके चलना है, ठीक है, बस इतना ध्यान रखो, राइट। अब देखो जब कभी डिप देता है ना, देखो ऐसे आदमी, मैं बता रहा हूँ आप लोग धोखा कहाँ खाते हो। अब मान लो रेड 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 कैंडल बन रहा है कॉन्टिन्यूसली, आपने बाय कर लिया, यू नेवर नो कहाँ बॉटम बनाएगा आदमी। सुनो क्या करता है वहाँ पे, आदमी क्या करता है, रेंज बनने का वेट करता है, रेंज जब बना, जब रेंज का ब्रेकआउट हुआ तब बाय करता है। आप समझ रहे हो, या तो कुछ बुलिश हमर हाई, जब बुलिश, जब, जब बुलिश हमर बनता है, जब बुलिश हमर का हाई टूटता है तब आदमी बाय करता है, समझ रहे हो। देखो बहुत सिंपल सिंपल चीज़ सिखा रहा हूँ, आप अगर आप चीज़ों को समझते हो मार्केट में बहुत कुछ कर सकते हो आप, ठीक है। इसीलिए मेरी वीडियोस से क्या किया करो पता है आप लोग, देखो ऐसे काइंड ऑफ डायरी बना लो, डायरी में नोट्स बनाते रहो, ठीक है। अभी जैसे मैंने ऑल टाइम हाई का कॉन्सेप्ट बताया आप लोगों को, आगे मैं और भी सब कॉन्सेप्ट बताऊंगा मैं, <laughs> ठीक है। ये Nifty का स्ट्रैटेजी है। चलिए आगे चलते हैं। एच एल और I R C T C दो स्टॉक्स हैं, ठीक है। एच एल को बाय करके चलना है, I R C T C को बाय करके चलना है। रीजन बता दो I R C T C का, ये निकलने वाला रॉकेट बनने वाला है, देखो ऊपर गया, रिट्रेसमेंट किया, अब ऊपर जाने वाला है, ठीक है। तो I R C T C fresh buy above seven twenty के ऊपर या तो सेवन हंड्रेड के आसपास buy on dip. H L को बाय अबव ट्वेंटी फाइव फोर्टी पक्का निकलेगा, ट्वेंटी फाइव फोर्टी के ऊपर चांसेस हैं, सस्टेन करता है तो, और एल्स ट्वेंटी फाइव हंड्रेड के आसपास बाय ऑन डिप। आज के लिए इतना ही, ठीक है, रखता हूं मैं। और एक छोटा सा अपडेट दे दूं, लाइव ट्रेडिंग करना चाहते हैं मेरे साथ, कल मेंटरशिप बैच का क्लास शुरू हो जा रहा है डेढ़ बजे। आज भी आए थे हम सब लाइव मार्केट में, क्या बताऊं मैं, जबरदस्त रहा दिन। जो लोग ये वाली वीडियो को देख रहे हैं मेरे मेंटरशिप बैच वाले स्टूडेंट, वो जानते हैं। आप लोग जरा कमेंट सेक्शन में जरा, जरा बता दीजिएगा कैसा आज का दिन रहा, ठीक है। इसलिए कहता हूँ देखो आप शाम को सीख नहीं सकते, आपको अगर आपको ऑप्शंस में सक्सेसफुल बनना है लाइव मार्केट में आओ, लाइव मार्केट सिखाऊंगा। देखो जिस प्रकार से आप अब बोलो यार कि बेटा ड्राइविंग ना नहीं, अब कोई बोले कि मैं आपको ड्राइविंग सिखा दूंगा किताब पढ़ के, किताब के थ्रू, पॉसिबल है ये क्या यार, क्या बात कर रहे हो। उसी प्रकार से अब कोई बोले, अगर कोई बोले आपको शाम को क्लास में आ जाओ, कोई तुक नहीं है, लाइव मार्केट में आओ, लाइव मार्केट में खुद आपको ट्रेड लेके दिखाऊंगा, आप भी मेरे साथ ट्रेड करो, ठीक है। थैंक यू, सीखो, समझो, ध्यान रखो, आगे बढ़ते रहो, धन्यवाद। हेलो, और यार प्लीज़ इस मेहनत के लिए यार पाँच हज़ार लाइक कर दीजिएगा इस वीडियो पे, और पाँच सौ कमेंट, बस मुझे इतना ही चाहिए, छोटा सा कमेंट और लाइक एम का टारगेट है। जय हिंद, बाय बाय, थैंक यू.